winner education में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग gs के इम्पोर्टेंट प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो कि मैक्सिमम परीक्षाओं में रिपीट होते हैं, यानी कि यह क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि सभी परीक्षाओं में लगभग पूछे ही जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है कि हेलीकॉप्टर का आविष्कारक किसे कहा जाता है? तो हेलीकॉप्टर के आविष्कारक हैं सिकोरस्की। सिकोरस्की ने हेलीकॉप्टर का आविष्कार किया था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रडार के आविष्कारक कौन है? तो रडार के आविष्कारक हैं टेलर एवं यंग। टेलर एवं यंग साइंटिस्टों ने मिलकर जो है रडार का आविष्कार किया था। रडार का कार्य होता है कि यह अंतरिक्ष में रहते हुए पृथ्वी पर होने वाली समस्त जानकारियों की सूचना जो है एक केंद्र पर पहुंचाता रहे, और इसके साथ ही यह मौसम संबंधी जानकारियां शेयर करता है और यह सैन्य संबंधी जो है सुरक्षाओं की जानकारी देता रहता है। तो रडार के आविष्कारक हैं टेलर एवं यंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार जो कि अल्फ्रेड नोबेल ने शुरू किया था, अल्फ्रेड नोबेल के नाम से शुरू हुआ था, इन्होंने किसकी खोज करी थी? तो अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट की खोज करी थी। अल्फ्रेड नोबेल ने जो है डायनामाइट की खोज करी थी, जिनके नाम पे नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। तो डायनामाइट की खोज अल्फ्रेड नोबेल ने करी थी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तड़ित चालक के आविष्कारक कौन है? तो तड़ित चालक के आविष्कारक हैं बेंजामिन फ्रैंकलिन। बेंजामिन फ्रैंकलिन ऐसे साइंटिस्ट थे जिन्होंने तड़ित चालक की खोज की। तो तड़ित चालक का कार्य क्या होता है? तड़ित चालक का कार्य होता है कि यह जो है हमारे घरों के ऊपर लगाए जाते हैं, और ये जो है जैसे आकाशीय बिजली गिरती है तो इनसे जो है आकाशीय बिजली जैसे हमारे घरों पे गिरने वाली है तो इन घरों की छतों पे लगाए जाते हैं, और जो भी आकाशीय बिजली गिरती है तो सारी विद्युत ऊर्जा जो भी होती है वह सीधे धरती में ट्रांसफ़र हो जाती है पृथ्वी में, जिससे हमारा घर जो है सेफ रहता है। तो इस प्रकार से तड़ित चालक कार्य करते हैं। तड़ित चालक के और भी अन्य कार्य हैं, फिलहाल यहाँ पे तड़ित चालक की खोज करता है बेंजामिन फ्रैंकलिन। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीविज़न के आविष्कारक कौन हैं? तो टेलीविज़न जो है हमारी टेलीविज़न यानी कि टेलीविज़न टीवी के आविष्कारक हैं J L Baird. J L Baird J L Baird हैं टीवी के आविष्कारक, यानी जॉन लोगी बेयर्ड। तो जे एल बेयर्ड हैं टीवी के आविष्कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन जो है मैक्सिमम पूछा जाता है परीक्षाओं में। तो एक्सरे के आविष्कारक कौन है? एक्सरे के आविष्कारक हैं विलियम रॉन्टजन। विलियम रॉन्टजन ने खोज करी थी, एक्सरे का आविष्कार किया था, और एक्स किरणों की खोज करता रॉन्टजन को कहा जाता है। मैक्सिमम परीक्षाओं में पूछा जाने वाला यह क्वेश्चन है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो टेलीस्कोप की खोज करता है गैलीलियो। गैलीलियो ने जो है टेलीस्कोप की खोज करी थी। और इस समय जो यूके है हमारा, यूके यानी यूरोपीय यूनियन, एक्चुअली यूरोपीय यूनियन, यूके तो अलग हो गया अब यूरोपीय यूनियन से, तो यूरोपीय यूनियन के पास जो हमारा टेलीस्कोप है वह गैलीलियो नाम से ही रखा गया है, उसका नाम गैलीलियो ही है। तो यूरोपीय संघ के पास जो टेलीस्कोप है उसका नाम गैलीलियो है। तो टेलीस्कोप की खोज करता है गैलीलियो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवाई जहाज़ का आविष्कार किसने किया था? तो हवाई जहाज़ के आविष्कारक हैं राइट ब्रदर्स। राइट ब्रदर्स ने जो है हवाई जहाज़ों की खोज करी थी।
हवाई जहाज़ों के आविष्कारक कौन है? तो हवाई जहाज़ों की खोज करता है राइट ब्रदर्स। राइट ब्रदर्स ने जो है खोज करी थी एरोप्लेन्स की। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, गैस इंजन की खोज किसने की थी? तो गैस इंजन की खोज करता है डैमलर। डैमलर जो है यह गैस इंजन के खोज करता है। वहीं बात कर लें भाप वाले इंजन की तो जेम्स वाट हैं। जेम्स वाट ने जो है खो-, खोज करी थी भाप के इंजन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, परमाणु बम का विकास किया गया था किसके द्वारा? परमाणु बम का विकास किसके द्वारा किया गया था? तो जे रॉबर्ट ओपेनहीमर ने जो है, जे रॉबर्ट ओपेनहीमर ने खोज करी थी परमाणु की, परमाणु बम की जो है विकास किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रक्षेपास्त्र का विकास किसने किया था? यानी प्रक्षेपास्त्र जो होते हैं हमारे, उनका विकास किसने किया था? तो उनके विकास करता है वर्ण वान ब्रान। वर्ण वान ब्रान जो है प्रक्षेपास्त्रों के विकास करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है most important question, hydrogen bomb किसके द्वारा विकसित किया गया? तो एडवर्ड टेलर द्वारा है, एडवर्ड टेलर द्वारा हाइड्रोजन बम विकसित किया गया, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाइड्रोजन बम किसने जो है विकसित किया था? तो एडवर्ड टेलर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लेजर का आविष्कार किसने किया था? ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट परीक्षाओं में रिपीट होता है। लेजर के आविष्कारक कौन है? तो लेजर के आविष्कारक हैं T H Menon. T H Menon है लेजर के आविष्कारक। लेजर एक्चुअली जो है सीधी रेखा में चलने वाली जो है किरण पुंज होती हैं, इनको लेजर कहा जाता है। तो इसके आविष्कारक हैं टी एच मेनन। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया था? इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कारक कौन है? तो इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कारक है नील और नोल और रुस्का। नोल और रुस्का जो है इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी के आविष्कारक हैं। नेक्स्ट आता है, कंप्यूटर के जनक कौन कहे जाते हैं? कंप्यूटर के जनक, फादर ऑफ कंप्यूटर, तो ये कहे जाते हैं चार्ल्स बैबेज। चार्ल्स बैबेज को कंप्यूटर का पिता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, जेट इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो जेट इंजन के आविष्कारक हैं फ्रैंक विटल। फ्रैंक विटले जो हैं ये जो है जेट इंजन के आविष्कारक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, माइक्रोफोन का आविष्कार किसने किया था? तो माइक्रोफोन के आविष्कारक हैं एमिली बर्लिनर। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कूटर के आविष्कारक कौन है? तो ब्राडशॉ जो है स्कूटर के आविष्कारक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टर की खोजकर्ता कौन है? तो एनरिको फर्मी। एनरिको फर्मी जो है नाभिकीय रिएक्टर के खोजकर्ता कहे जाते हैं एनरिको फर्मी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वायरलेस का आविष्कार किसने किया था? तो वायरलेस का आविष्कार करने वाले हैं जी मार्कोनी। जी मार्कोनी ने वायरलेस का आविष्कार किया था, जी मार्कोनी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं MCQ के फॉर्म में, तो वायरलेस का आविष्कारक कौन है? तो अभी हमने पढ़ा जी मार्कोनी जो है वायरलेस के आविष्कारक हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फाउंटेन पेन के आविष्कारक कौन थे? तो फाउंटेन पेन के आविष्कारक हैं हमारे वाटरमैन। वाटरमैन इनके नाम से ही पता चल रहा है कि फाउंटेन पेन, फाउंटेन मतलब फवारा, तो ये संबंधित है वाटरमैन से। क्वेश्चन है, विलियम रॉन्टजन का आविष्कार क्या था? तो विलियम रॉन्टजन थे, इन्होंने खोज करी थी एक्स मशीन की, यानी एक्सरे, जो एक्सरे किरणों की खोज करने करता है वह है विलियम रॉन्टजन। तो एक्सरे किरणों की खोज करता है विलियम रॉन्टजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइपराइटर के आविष्कारक कौन है? तो टाइपराइटर के आविष्कारक हैं सोल्स। सोल्स जो हैं ये टाइपराइटर के आविष्कारक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेफ्टी लैंप के आविष्कारक कौन है? तो सेफ्टी लैंप के आविष्कारक हैं डेवी। डेवी ने खोज करी थी सेफ्टी लैंप की। इसका राइट आंसर है डेवी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजली के बल्ब का आविष्कार किसने किया था? तो बिजली के बल्ब का आविष्कार करने वाले आविष्कारक हैं हमारे Thomas Alva Edison. Most important question है, बिजली के बल्ब का आविष्कार किसने किया था? तो एडिसन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? तो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर के आविष्कारक हैं एकर्ट एवं मैसली। एकर्ट एवं मौसली जो है ये हैं इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर के आविष्कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रडार का आविष्कारक कौन है? तो रॉबर्ट, रडार का आविष्कारक हैं रॉबर्ट वाटसन। रॉबर्ट वाटसन ने आविष्कार किया था रडार का। इसका राइट आंसर है रॉबर्ट वाटसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मशीन गन के आविष्कारक कौन है? तो मशीन गन के आविष्कारक हैं जेम्स पकल। जेम्स पकल द्वारा जो है मशीन गन का आविष्कार किया गया था। वहीं बात कर लें रिवाल्वर, रिवाल्वर की, तो रिवाल्वर जो है हमारी उसके सैमुअल कोल्ट हैं जो है रिवाल्वर के आविष्कारक। और यहाँ पे जे एल बेयर्ड दिया गया है, तो जे एल बेयर्ड के द्वारा जो है टीवी का आविष्कार किया गया था, टीवी टेलीविज़न का। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सेफ्टी लेजर का आविष्कार किसने किया था? सेफ्टी लेजर का आविष्कार करने वाले हैं जिलेट। जिलेट ने जो है सेफ्टी लेजर का आविष्कार किया किया था। पारद थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? पारद यानी कि जो पारे वाला थर्मामीटर होता है, तो उसके आविष्कारक कौन है? तो उसके आविष्कारक है फारेनहाइट। तो जो हमारा पारद थर्मामीटर होता है यानी कि पारे का, तो पारे का जो है सिंबल होता है एच जी। एच जी को हम पारा कहते हैं और यह द्रव फॉर्म में पाया जाता है और इसी को कहते हैं द्रव धातु। यह प्रथम जो है द्रव धातु है पारा। धातुएं वैसे ठोस अवस्था में पाई जाती हैं, लेकिन जो हमारा पारा होता है यह द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु है। नेक्स्ट बात करते हैं, मोबाइल फ़ोन का आविष्कार किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मोबाइल फ़ोन का आविष्कार करने वाले हैं मार्टिन कूपर। मार्टिन कूपर ने मोबाइल फ़ोन का आविष्कार किया था। नेक्स्ट देखते हैं, बैटरी के आविष्कारक कौन है? तो बैटरी के आविष्कारक हैं बोल्टा। बोल्टा ने जो है बैटरी के आविष्कार की खोज करी थी। यहाँ पे बैटरी यानी बोल्ट से संबंधित है, तो बोल्टा आप जो है इसको रिलेट कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से गलत युग्म को चिन्हित करें। Madame Curie dynamite dynamite J B L Baird ने टेलीफोन ने। तो सो दोस्तों जो मैडम क्यूरी हैं ये जो है रेडिएशन पे सर्च की थी इन्होंने, और डायनामाइट तो अल्फ्रेड नोबेल ने सर्च किया था, तो ये ऑप्शन जो है गलत है, तो इसका मतलब इसका राइट आंसर होगा जो है ऑप्शन ए। और दो ही बात करते हैं, जे एल ए जी बेल ने तो टेलीफोन ने की खोज करी थी, और जे एल बेयर्ड ने टेलीविज़न की खोज करी थी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीजल इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो रूडोल्फ हिटलर, रूडोल्फ जो है हमारे, इन्होंने करिया किया था डीजल इंजन का आविष्कार। एसएससी 2015 में यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्फ्रेड नोबेल ने किसका आविष्कार किया था? यूपीएससी 2015 में यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है, यूपी ट्रिपल एस सी 2015। तो इन्होंने आविष्कार किया था डायनामाइट का। इसका राइट आंसर है डायनामाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्षा की अम्लता किसके द्वारा मापी जाती है? एसएससी 2012 में यह क्वेश्चन पूछा गया था। तो पीएच स्केल द्वारा जो है वर्षा में वर्षा की जो है अम्लता चेक की जाती है। अम्लता और क्षारीयता मुख्यतः यह पीएच वैल्यू पर डिपेंड करते हैं। पीएच वैल्यू पर सात से कम होने वाली जो पीएच वैल्यू आएगी वह अम्लीय होगी, और सात से अधिक जो आएगी पीएच वैल्यू वह होगी क्षारीय, और सात पर आने वाली पीएच वैल्यू उदासीन जो है कहलाएगी। तो वर्षा की अम्लता पीएच मीटर से, पीएच स्केल से जो है जांची जाती है। पायरोमीटर निम्नलिखित में से मापने के लिए प्रयोग किया जाता है, यूपी पीसीएस उन्नीस सौ अट्ठानवे। तो पायरोमीटर जो है हमारा, यह तापमान यानी अधिक तापमान मापने के लिए पायरोमीटर का यूज किया जाता है। पायरोमीटर का यूज किया जाता है अधिक तापमान मापने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने हेतु निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? यूपी पीसीएस 2000 में पूछा गया यह क्वेश्चन है। तो जो सोनार होता है हमारा, उसका यूज समुद्र में वस्तुओं की जानकारी हेतु किया जाता है। सोनार साउंड नेविगेशन सिस्टम जो होता है, इसी के द्वारा जो है समुद्र में वस्तुओं की स्थिति का पता लगाया जाता है। यह यूज की जाती है हमारी नेवी द्वारा। निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है कौन सा? यह क्वेश्चन जो है यूपी पीसीएस उन्नीस सौ सत्तानवे में पूछा गया है। मैनोमीटर से दाब मापा जाता है, किसका दाब? वायु का दाब। कार्बोरेटर जो है आंतरिक दहन इंजन के ठंडा करने के लिए यूज होता है। कार्डियोग्राफ जो है हृदय से संबंधित होता है, हृदय की गति को मापा जाता है। सिस्मोग्राफ जो है यह पृष्ठीय तल की वक्रता नापा जाता है। यह यह जो है ऑप्शन गलत है। सिस्मोग्राफ जो है भूकंप की तीव्रता को मापता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी।
देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा सुमेलित नहीं है? यूपीएससी उन्नीस सौ सत्तानवे पूछा गया क्वेश्चन है। एनीमोमीटर वायु की चाल मापता है, जी हाँ। अमीटर जो है विद्युत धारा मापता है, जी हाँ। कार्डियोमीटर जो है दाबांतर मापता है, बिल्कुल गलत है। कार्डियोमीटर जो है हृदय की गति से संबंधित है, तो कार्डियोमीटर जो है दाबांतर नहीं मापता। पायरोमीटर से उच्च ताप मापा जाता है, जी हाँ दोस्तों, अभी हमने पढ़ा इसे पायरोमीटर से, तो इसका राइट आंसर है कार्डियो, कार्डियो जो है कार्डियोमीटर दाब नहीं मापता है, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सापेक्षता, सापेक्ष आर्द्रता नापी जाती है किसमें? सो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है पूछा गया है एसएससी 2003 और यूपी पीसीएस उन्नीस सौ छियानवे में पूछा गया है। सापेक्ष आर्द्रता किसमें मापी जाती है? तो हाइग्रोमीटर में मापी जाती है। हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर जो है आर्द्रता मापी जाती है, और जो हमारा हाइड्रोमीटर है उससे घनत्व मापा जाता है, घनत्व। और लैक्टोमीटर से क्या मापा जाता है? तो दूध की शुद्धता मापी जाती है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेफ्रिजरेटर में थर्मो, थर्मोस्टेट का कार्य क्या है? यूपीपीसीएस उन्नीस सौ छियानवे में पूछा गया क्वेश्चन है। तो रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य क्या है? तो समान तापमान बनाए रखना जो है किसका कार्य है? रेफ्रिजरेटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? तो गैसों का दाब जो है मापा जाता है मैनोमीटर के द्वारा, मैनोमीटर के द्वारा गैसों का दाब मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वायु की आर्द्रता मापने के लिए कौन सा यंत्र यूज होता है? एम पी पी सी एस दो हज़ार पंद्रह में आया हुआ क्वेश्चन है। तो हाइग्रोमीटर यूज होता है वायु की आर्द्रता मापने के लिए। हाइग्रोमीटर और हाइड्रोमीटर, यहाँ पे दो मीटर हैं, तो हाइड्रोमीटर जो है यह घनत्व के लिए यूज होता है और हाइग्रोमीटर जो है वायु की आर्द्रता के लिए यूज होता है। नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दूध के घनत्व को किसके द्वारा मापा जाता है? तो दूध को, दूध के घनत्व को मापा जाता है लैक्टोमीटर के द्वारा। लैक्टोमीटर के द्वारा दूध के घनत्व को मापा जाता है। हाइग्रोमीटर के द्वारा जो है वायु की आर्द्रता मापी जाती है। बैरोमीटर के द्वारा, बैरोमीटर के द्वारा दाब मापा जाता है। नेक्स्ट है हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर के द्वारा जो है वायु की। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका उपयोग ऊंचाई मापने के लिए किया जाता है? आरआरबी सन आरआरबी 2002 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो निम्नलिखित में से किसका ऊंचाई मापने के लिए उपयोग होता है? तो अल्टीमीटर का उपयोग होता है। अल्टीमीटर का उपयोग होता है वायुयानों की ऊंचाई मापने के लिए। बैरोमीटर यूज होता है दाब मापने के लिए, और प्लानीमीटर जो है पता नहीं, हाइड्रोमीटर जो है यह घनत्व के लिए यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भूकंप की तीव्रता किसमें मापी जाती है? तो भूकंप की तीव्रता मापने के लिए सिस्मोग्राफ यूज होता है। सिस्मोग्राफ नामक यंत्र यूज होता है भूकंप की तीव्रता मापने के लिए। आरआरबी 2000 और एमपी पीएससी में जो है 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो सिस्मोग्राफ यूज होता है भूकंप की तीव्रता मापने के लिए।
बैरोमीटर हमारा दाब मापने के लिए, हाइग्रोमीटर जो है यह वायु का आर्द्रता मापने के लिए, पॉलीग्राफ जो है तो यह झूठ का पता लगाने के लिए यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोरेटर का उपयोग होता है। तो कार्बोरेटर का उपयोग होता है पेट्रोल के साथ हवा को मिश्रित करने के लिए। पेट्रोल के साथ हवा को मिश्रित करने के लिए यूज होता है कार्बोरेटर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।